I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. I bet you just wanna lose your mind. I know you hurt. I know you. Let it out, let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me.
Hi friends, आप सभी को मेरी तरफ से नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएँ।
When you're down, when
अभी नवरात्रा चल रहा है और बहुत लोगों का व्रत रख, रहता है और बहुत लोग अष्टमी का व्रत रखते हैं। सिर्फ जैसे कि अष्टमी का उपवास चलता है हमारी तरफ बहुत ज़्यादा, तो नौ दिनों का व्रत नहीं रख के सिर्फ अष्टमी का व्रत रखते हैं और उसमें जो है शुद्ध फलाहार किया जाता है, ऐसा रिवाज है। तो उसके लिए मैंने दो रेसिपी बनाई जो कि आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं रेसिपी। हलवा बनाने के लिए मैंने एक कप मेजरमेंट कप से कद्दूकस किया हुआ लौकी लिया है, जो कि बिल्कुल ही सॉफ्ट लौकी है, इसमें बीज बिल्कुल भी नहीं था। अब लौकी को भूनेंगे तो इसके लिए मैंने कढ़ाई को गरम करके उसमें टू टीस्पून प्योर घी डाला है और जब घी थोड़ा सा मेल्ट हो जाएगा तब इसमें कद्दूकस किया हुआ लौकी डाल देंगे। लौकी भूनेंगे इसलिए क्योंकि इसमें जो पानी रहता है वो थोड़ा सूख जाता है तो अच्छा हलवा बनता है और उससे टेस्ट भी काफ़ी अच्छा आता है। लौकी को भूनने के लिए मैंने गैस का फ्लेम हाई रखा है, इससे पानी जल्दी से ड्राई हो जाएगा और लौकी जल्दी से भुना जाएगा, इसलिए मैंने गैस का फ्लेम हाई रखा है। बहुत लोगों को लौकी पसंद नहीं है, लेकिन जब हम इस तरह से लौकी को बना करके खिलाते हैं तो कई बार पता भी नहीं चलता है कि यह लौकी का हलवा है। जैसे कि मैंने अपने डॉटर को खिलाया तो उससे पूछा कि ये क्या है, तो उसने बोला कि नहीं पता चल रहा है बिल्कुल भी मुझे इसमें क्या-क्या डाला है आपने। हाँ, थोड़ा सा खोए का टेस्ट आ रहा है, लेकिन मैंने इसमें खोआ बिल्कुल भी नहीं डाला। दूध ड्राई होने के बाद शायद खोए का टेस्ट दे रहा है। अब इसमें मैंने 300 ml full fat milk डाल दिया। लौकी को बिल्कुल ही ड्राई कर लिया, पानी उसका अच्छे तरह से सूख गया था। उसके बाद इसमें मैंने दूध डाला। दूध डालने के बाद मैंने गैस का फ्लेम हाई रखा है क्योंकि लौकी बहुत जल्दी पक जाती है और जब हम गैस का फ्लेम हाई रखेंगे तो दूध भी जल्दी ही ड्राई हो जाएगा और हलवा फटाफट से बन जाएगा।
इसको चलाते रहेंगे, बिल्कुल ही इसको नीचे से लगने नहीं देंगे। वैसे भी अगर नॉन स्टिक कढ़ाई में हम बना रहे हैं तो नीचे नहीं चिपकता है, फिर भी इसको चलाते रहूँगी क्योंकि ऊपर नीचे से ये अच्छे से पक जाए सारा। और देखिए गैस का फ्लेम हाई रखा है, इसलिए ये इस तरह से बॉयल होता रहेगा और पकता रहेगा। साइड के किनारों को भी बीच बीच में निकालते रहेंगे। इसी तरह से मैंने दूध डाल करके लौकी को पका लिया। अब दूध को भी पूरी अच्छी तरह से ड्राई कर लेना है इसी में। इसी कढ़ाई में ही बन जाएगा, बिना लौकी को निकाले ही सारा कुछ मैं इसी कढ़ाई में बना लूँगी और काफ़ी स्वादिष्ट हलवा बनेगा। अब इसमें मैंने थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल दिया ताकि वो अच्छे से लौकी में घुल मिल जाए और इसको हाई फ्लेम रख के मैं चलाते रही। इसी तरह से देखिए ये खोआ जैसा गाढ़ा होने लगा दूध और ये पक रहा है। अब गैस का फ्लेम अभी भी मैंने हाई रखा है और इसको अच्छे से चलाते रहेंगे और दूध को बिल्कुल ही ड्राई कर लेना है अच्छे से। जब पूरी तरह से दूध ड्राई हो जाएगा तब हमें जो इसमें मिलाना है वो डालेंगे। मैंने इसमें खोया बिल्कुल भी नहीं डाला है, मैंने पनीर डाला है जो कि मेजरमेंट कप से हाफ कप से थोड़ा सा कम लिया था मैंने। पनीर को अच्छे से ग्रेट कर लिया था और जब दूध इतना ड्राई हो गया तब मैंने इसमें ग्रेट किया हुआ पनीर मिक्स कर दिया। मैंने पहले खाया है ये हलवा बना करके, इसलिए मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। ये काफ़ी टेस्टी लगता है। अब इसमें मैंने टू टेबल स्पून चीनी मिलाया है। अगर आप शुगर कम खाना चाहते हैं तो वन टेबल स्पून चीनी मिलाएं, इससे भी काफ़ी अच्छा मीठा हो जाएगा। और थोड़ा मीठा अगर आपको पसंद है तो दो टेबल स्पून आप चीनी इसमें डाल सकते हैं। चीनी डालने के बाद भी इसको थोड़ा सा सुखाना है, क्योंकि जब हम चीनी डालते हैं तो थोड़ा उससे रस बनता है तो पतला हो जाता है, इसलिए इसको थोड़ी देर और भूनेंगे। और देखिए जब इस तरह से लाल लाल निकलने लगेगा दूध का वो और लौकी पक करके, तब समझेंगे कि ये पक गया है। और उसके बाद इसमें डाल देंगे ड्राई फ्रूट जो भी हम डालना चाहते हैं। मैंने इसमें बादाम और काजू डाला है और आपको अगर जो भी ड्राई फ्रूट पसंद है तो वो भी आप डाल सकते हैं। और अब मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया। इस तरह से देखिए ड्राई होने के बाद घी थोड़ा-थोड़ा इसमें से निकलने लगेगा, सेपरेट होने लगेगा, तब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। इस तरह से ये स्वादिष्ट लौकी का हलवा बन करके रेडी है। अब थोड़ा हल्का ठंडा होने पर मैंने इसमें केवड़ा एसेंस मिला दिया, इससे काफ़ी रिच टेस्ट आ जाता है और बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। अब हम इसे ठंडा करेंगे और सर्व करेंगे।
अगर आप फास्ट रखते हैं तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही अच्छा रेसिपी है ये और बहुत ही लाइट है, बहुत हैवी नहीं है क्योंकि इसमें दूध जो है मैंने 300 ग्राम लिया और एक कटोरी के बराबर ये हलवा बन करके रेडी हो गया। अब इसको मैंने गार्निश कर दिया है काजू और बादाम से। अब दूसरी रेसिपी बनाएँगे, उसके लिए मैंने कढ़ाई में कटे हुए डेट्स को डाल करके थोड़ा हल्का भून लिया है। जब ये भून करके थोड़ा पिघलने लगे और मेल्ट होने लगे, तब इसमें ऐड करना है दूध। देखिए इस तरह से ये हल्का हल्का पिघल रहा है और अब इसमें मैंने 300 hundred M L full fat milk add, दूध ऐड कर दिया। अब दूध को डेट्स के साथ थोड़ी देर पका लेंगे। इसका कलर चेंज हो जाएगा क्योंकि डेट्स का कलर दूध में आ जाएगा। और अब ये मैंने थ्री टेबल स्पून पिसी हुई साबूदाना के पाउडर लिया है, जो कि हल्का रोस्ट करके मैंने इसका पाउडर बना लिया। इसकी रेसिपी मैंने पहले भी डाली है। तो साबूदाना ये पाउडर है साबूदाना का, और इसको मैंने थ्री टेबल स्पून लिया और दूध में इसको भिगो दिया थोड़ा सा। और अब जब थोड़ा दूध बॉयल हो गया तो तीन से चार मिनट के बाद ये मैंने ऐड कर दिया साबूदाना को दूध के साथ डाइल्यूट करके। ये भी बहुत ही अच्छा रेसिपी है। साबूदाना का खीर जिनको पसंद नहीं है, आप उनको इस तरह से अगर बना के खिलाते हैं तो बिल्कुल भी ये नहीं पता चलता है कि ये साबूदाना है। इस तरह से अब इसको गाढ़ा करते रहना है। गैस का फ्लेम थोड़ा मीडियम रखेंगे। साबूदाना का पाउडर है तो वो बहुत आसानी से पक जाता है। और अब इसमें थोड़ा सा मैंने ड्राई फ्रूट डाला है, काजू और बादाम को ग्रेट करके, और थोड़ी सी इलायची का पाउडर डाल दिया, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाएगा। इसको रबड़ी बोले, खीर बोले, कुछ भी बोल सकते हैं। इस तरह से अब इसको सिर्फ गाढ़ा करना है और बीच-बीच में चलाते रहना है। देखिए इस तरह से साबूदाना बहुत ही जल्दी गाढ़ा होता है और व्रत में हम अगर डेली कुछ ना कुछ बनाते हैं तो जल्दी जल्दी बन जाए, उस तरह की रेसिपी मैंने दोनों ही बनाई है। और अब इसमें मैंने डाला है वन टीस्पून चीनी, क्योंकि बहुत मीठा हो जाएगा डेट्स की वजह से, इसलिए चीनी बहुत कम डालें। अगर आप चीनी पसंद नहीं करते हैं तो ये स्किप भी कर सकते हैं। मैंने बस वन टीस्पून चीनी डाला और देखिए इस तरह से ये जब गाढ़ा हो गया तो गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे, क्योंकि ठंडा होने पर ये बहुत ही थिक हो जाएगा। अब इस तरह से ये रबड़ी भी बन करके रेडी है। अब इसमें मैंने केवड़ा एसेंस मिलाया है, इससे इसका टेस्ट रबड़ी वाला आ जाएगा और ये बन करके स्वादिष्ट रबड़ी तैयार है। ज़रूर ट्राई कीजिए, ये रेसिपी भी काफ़ी अच्छी है।
इस तरह से मैंने फास्ट के लिए, ये अष्टमी के फास्ट के लिए दोनों रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर की। अब इसको इस तरह से कुल्हड़ में भर के ठंडा कर लेंगे। अभी ये थोड़ा पतला है, इतना साबूदाना और दूध में तीन मटकी के बराबर बन गया रबड़ी। और अब इसको गार्निश करके ठंडा होने पर फ्रिज में रखेंगे और फिर इसे सर्व करेंगे। Thank you, bye bye, मिलते हैं अगली।